नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम pocso act के बारे में बात करेंगे। pocso act का पूरा नाम है prosecution of prosecution of children from sexual offences, जो कि आया था 2012 में। ये क्रिमिनल लॉ है जो 18 साल से कम उम्र के बच्चों को सेक्सुअल अब्यूज़ से बचाता है और यदि उन बच्चों के साथ कोई ऐसा अपराध हो जाता है या फिर सेक्सुअल अब्यूज़ के वो शिकार बन जाते हैं तो अपराधियों को सज़ा दिलाता है और उन बच्चों को एक नया जीवन शुरू करने में काफ़ी हेल्प करता है। ये जो हमारे देश में एक्ट आया है pocso act, ये 2012 में निर्भया कांड के बाद बनाया गया है, क्योंकि जो निर्भया कांड था वो तो अपने आप में एक बहुत बड़ा क्राइम था। उसके बाद से ये एक्टिव मतलब ये ऐसे जो बच्चों के साथ या बड़ों के साथ, लड़कियों के साथ ये अपराध आए दिन होते रहते थे। लेकिन निर्भया वाला केस होने के बाद जो गवर्नमेंट थी बहुत ज़्यादा ही जागरूक हो गई थी। उसके बाद ये वाला एक्ट बनाया गया था pocso act. इसके अंदर क्या होता है, pocso act के कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं जिनका सभी को पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब हम इसके फीचर्स के बारे में बात करते हैं। सबसे पहली चीज़, पॉक्सो के तहत सभी अपराध, जो भी अपराध होते हैं उसके अंडर, वो स्पेशल कोर्ट में पेश किए जाते हैं और इसके, इस केस के दौरान जो बच्चे होते हैं, जो भी, क्योंकि जो इसके अंदर विक्टिम होते हैं वो बच्चे होते हैं, वो 18 साल से कम उम्र के होते हैं, तो वो उन एक स्पेशल कोर्ट होती है, वो उस कोर्ट के अंदर उतने ही लोग होते हैं जिनको देख के बच्चा सहमे ना, डरे ना, खासकर कि उनके सिर्फ माता-पिता होते हैं या तो ऐसे लोग जिनके ऊपर बच्चे को विश्वास होता है, उनको भरोसा होता है, ताकि बच्चे उनको देख के डरे नहीं, मैनिपुलेट ना हो, वो ईज़िली जज साहब से या कोर्ट के सामने अपनी बात रख सकें। यदि कोई मुलजिम, मतलब जो अक्यूज्ड पर्सन है, गुनहगार, 18 साल से कम उम्र का है, तो ऐसे case juvenile justice care and protection of children act के तहत टू जो कि 2002 में आया था, उसके तहत चलता है। यदि बच्चा दिमागी रूप से कमज़ोर है, मतलब जो विक्टिम है यदि वो दिमागी रूप से कमज़ोर है या उससे फिज़िकली मेंटली किसी भी तरह की प्रॉब्लम है, वो थोड़ा अबनॉर्मल है और वो अपने खुद को रिप्रेजेंट नहीं कर सकता है कोर्ट के अंदर, तो कोर्ट उसको एक ट्रांसलेटर प्रोवाइड करती है, एक एजुकेटर प्रोवाइड किया जाता है जो कि उसकी बात को ईज़िली कोर्ट के सामने कर सके और बच्चे को कंफर्टेबल माहौल दिया जाए, बच्चा बिल्कुल भी सहमे ना, परेशान ना हो।
इन केसेस में जो बच्चे के पेरेंट्स होते हैं वो पब्लिक प्रोसिक्यूटर के अलावा अपना एक सेपरेट लॉयर भी हायर कर सकते हैं, अपना लीगल रिप्रेजेंटेटिव हायर कर सकते हैं, क्योंकि ये जो केसेस होते हैं ये सारे क्रिमिनल केस हैं और ये गवर्नमेंट के स्टेट के अगेंस्ट होते हैं, तो स्टेट पब्लिक प्रोसिक्यूटर इन केसेस को रिप्रेजेंट करते हैं। लेकिन यदि जो पेरेंट्स हैं, जो गार्जियन हैं, उनको ऐसा लगता है कि उनको एक लॉयर की ज़रूरत है कि जो अपडेट कर सके उनको, क्योंकि पब्लिक प्रोसिक्यूटर्स के पास इतना टाइम नहीं होता कि वो क्लाइंट से फेस टू फेस डील कर सके या फिर क्लाइंट उसे ईजिली कंफर्टेबल होके क्वेश्चन आंसर कर सके, इसलिए वो सेपरेट लॉयर भी हायर कर सकते हैं। जो ये pocso act की सारी प्रोसीडिंग्स होती हैं ये कैमरे के समक्ष होती हैं। विक्टिम को काउंसलर भी प्रोवाइड होते हैं। कई बार ऐसा होता है बच्चा बहुत ही ज़्यादा सहमा होता है तो एक रूम के अंदर जज साहब बैठे होते हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग चल रही होती है, बगल वाले रूम के अंदर बच्चा बैठा होता है या विक्टिम बैठे होते हैं, उनके साथ एक काउंसलर भी बैठी होती हैं या लेडी हैं या जेंट्स हैं, ता, ताकि वो बच्चे को बहुत ही कंफर्टेबल घर जैसा माहौल दे सकें और बच्चे बच्चे के साथ जो भी गलत हुआ है वो जो कुछ भी कोर्ट को बताना चाहते हैं वो कोर्ट को बताया जा सके। तो pocso act के तहत जो प्रोसीडिंग्स होती हैं, जितनी भी इसकी फॉर्मेलिटीज़ हैं, चाहे वो कंप्लेंट फाइल करने की हो या कोर्ट के अंदर अपीयर होने की हो, स्टेटमेंट की हो, गवाही की हो, ये सारी की सारी प्रोसीडिंग्स बहुत कंफर्टेबल माहौल में होती हैं। बच्चे को बिल्कुल भी परेशान नहीं किया जाता है, ना कि उसके गार्जियंस को। परेशान का मतलब कि उनके ऊपर किसी भी तरह का प्रेशर नहीं क्रिएट किया जाता है। एक ऐसा माहौल दिया जाता है जहाँ पे बच्चा ईज़िली अपनी बात कर सके। अगर वो चाहे तो अपने माता-पिता, वो ये भी कह सकता है कि मुझे अकेले में बात करनी है, माता-पिता चाहें तो वो बाहर भी बैठ सकते हैं, उनकी भी इन्वॉल्वमेंट ज़रूरी नहीं होती है। तो अगर आज के टाइम पे आए दिन ये सब चीज़ें हो रही हैं, बहुत सारे बच्चे जिनको नहीं जानकारी होती है इसके बारे में, तो वो अपने पेरेंट्स को बताते नहीं हैं। कई केसेस में पेरेंट्स को पता भी होता है लेकिन उनको जानकारी नहीं होती है कि हम कैसे इसमें कंप्लेंट करें, इसके अंदर हम जाएंगे तो हमारे बच्चे की लाइफ बर्बाद हो जाएगी, सबको पता चल जाएगा कि ऐसा कुछ हमारे बच्चे के साथ हुआ है। लेकिन आपको ये सब सोचने की ज़रूरत नहीं है। जब तक एक इंसान भी आगे नहीं बढ़ेगा तो ये चीज़ें ख़त्म नहीं होंगी। इस चीज़ को ख़त्म करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर इससे जुड़ी हुई किसी भी तरह की जानकारी आपको हमसे चाहिए तो आप हमारे दिए गए हेल्पलाइन नंबर जो है eight one three zero one five zero one two three, इस पर आप कॉल कर सकते हैं और हमसे मदद ले सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।